आज का हमारा जो टॉपिक है वो है structure and synthesis of anti malarial agents. तो आज की क्लास में हम Antimalarial agents के स्ट्रक्चर देखेंगे और कुछ synthesis के बारे में बात करेंगे। आपके सिलेबस में केवल दो ऐसी एंटी मलेरियल ड्रग्स है जिसका आपको synthesis करना है, ठीक है, और बाकी आपके सिलेबस में नहीं दी हुई है, केवल दो ड्रग्स ही दी हुई है। पहली जो ड्रग है वो है क्लोरोक्विनिन, एक तो इसका synthesis करना है, एक पामाक्विन, ठीक है, दो ही ड्रग्स है जिनका synthesis आपको करना है, बाकी स्ट्रक्चर आपको सबका करना है। देखिए सबसे पहले synthesis की बात कर लेते हैं, उसके बाद स्ट्रक्चर पे आएंगे। देखिए क्लोरोक्विनिन का synthesis कैसे होगा, बहुत ही आसान है। क्या करना है, फोर सेवन डाई क्लोरोक्विनोलिन को रिएक्ट करवाना है one di ethyl amino four amino pentane के साथ, ठीक है। जैसे इन दोनों की रिएक्शन होगी तो एच सी एल बाहर निकल जाएगा और क्लोरोक्विनिन बन जाएगा। ये कैसे बनेगा, देखिए इसका जो एन एच टू है और इसका जो एच सी एल है, ये जो यहाँ एन एच टू का तो एच और इसका सी एल, ठीक है, यहाँ से तो एक एच आएगा और यहाँ से सी एल आएगा, तो एच सी एल निकल जाएगा बाहर और जो ये एन एच बच गया ये यहाँ पे अटैच हो जाएगा, तो इससे यहाँ पे बन जाएगा हमारा क्लोरोक्विनिन, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा synthesis है, ज़्यादा ट्रिकी नहीं है, ठीक है, ये आपको याद करना है। और स्ट्रक्चर आपको जो ये क्लोरोक्विनिन की दी हुई है ये यहीं पे बिल्कुल अच्छे से याद हो जानी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो synthesis है वो है पामाक्विन का। पामाक्विन का बहुत ही सिंपल सा synthesis है, इसमें भी कोई ट्रिकी पार्ट नहीं है। देखिए होगा क्या, four methoxy two nitrobenzamide, four methoxy two nitrobenzamide, देखिए यहाँ से वन टू थ्री फोर, ठीक है, फोर्थ पोजीशन पे तो मिथोक्सी है और टू पोजीशन पे नाइट्रो है, तो four methoxy two nitro benzamide, ठीक है, ये पूरा क्या बन गया, ये बन गया benzamide. Okay, this is the benzamide. तो ये इसके अंदर आपको क्या मिलाना है, फोर मिथोक्सी टू नाइट्रोबेंजामाइन के अंदर आपको तीन चीज़ों का मिक्सचर मिलाना है। पहला है ग्लिसरॉल, दूसरा है एच टू एस ओ फोर और तीसरा है नाइट्रोबेंजीन। अगर ये तीनों का मिक्सचर आप इसके अंदर मिलाते हो तो ये बन जाएगा। अभी ये क्या है, इसको बोलेंगे, देखिए वन टू थ्री फोर, इसको बोलेंगे four methoxy two nitro quinoline, ठीक है, इसको ये बोलेंगे, ठीक है, इससे ये बन जाएगा। उसके बाद क्या है, उसके बाद रिडक्शन होगा। रिडक्शन होने के बाद जो ये हमारा नाइट्रो ग्रुप था इसकी जगह पे एन एच टू ग्रुप आ जाएगा, ठीक है, अमीनो ग्रुप आ जाएगा नाइट्रो की जगह, और कोई भी चेंजेस नहीं होगा। ओके, अब उसके बाद क्या होगा, उसके बाद ये जो ग्रुप है ये आपको अटैच करवाना है, ये स्ट्रक्चर यहाँ पे अटैच होएगी, ये स्ट्रक्चर की प्रेजेंस में और इन दोनों की रिएक्शन करवानी है। जैसे इन दोनों की आपस में रिएक्शन होगी तो एच बी आर बाहर निकल जाएगा और जैसे ही एच बी आर निकलेगा ये यहाँ पे अटैच हो जाएगा। ये किस तरीके से होगा, देखिए जो ये एन एच टू है इसका तो एच और जो ये बी आर है इसका बी आर है, एच बी आर बाहर निकल जाएगा और जो ये एन एच है इसकी जगह पे ये जो स्ट्रक्चर बच गई ये यहाँ पे आके अटैच हो जाएगी और फिर बन जाएगा पामाक्विन। और बाकी के जो ऊपर वाली स्ट्रक्चर है ये बिल्कुल सेम रहेगी, ठीक है। तो this is the synthesis of pamaquine. देखिए इसके अंदर आप एक स्टेप को रिड्यूस भी कर सकते हो, जो ये वाला स्टेप आता है इसको रिड्यूस कर सकते हो। कैसे कर सकते हो मैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए प्रोसेस हमारी यहाँ से यहाँ चली थी, ठीक है। अब डायरेक्ट हम प्रोसेस चलाएंगे यहाँ से यहाँ, ये रिएक्शन भी चल सकती है। अब कैसे है ये, ये स्टेप कैसे हटेगा वो देखिए। जो ये फोर मिथोक्सी टू नाइट्रोबेंजामाइन है, इसके अंदर हमने मिलाया था glycerol H two S O four और नाइट्रोबेंजीन, तब जाके ये बना था। अब की बार हमको क्या मिलाना है, अब की बार ये जो नाइट्रोबेंजीन है इसकी जगह पे एनिलीन को ऐड कर देना है, ठीक है। तो अब की बार कौन-कौन सी तीन चीज़ें होंगी जिनका मिक्सचर हमको इसके साथ मिलाना है। देखिए अगेन मैं बताता हूँ, फोर मिथोक्सी टू नाइट्रोबेंजामाइन के साथ अगर आप glycerol H two S O four इसको काट दो, ये नहीं मिलेगा। तो पहला है ग्लिसरॉल, दूसरा है एच टू फोर और तीसरा है एनिलीन, जिसको मैं बोलूँगा C six H five N H two. ये अगर तीनों चीज़ें इसके साथ मिलाओगे तो डायरेक्ट आपका ये बन जाएगा, ठीक है। जो ये स्टेप है ये नहीं होगा, तो डायरेक्ट आप एक स्टेप रिड्यूस भी करके लिख सकते हो। अगर आपको ऐसे याद होता है ऐसे करो, अगर ये आपको बड़े स्टेप में करना है तो ऐसे भी कर सकते हो। तो इसको हम बोलते हैं स्क्रैप synthesis, ठीक है। ये बन जाएगा क्विनोलिन, ओके। फिर क्विनोलिन से आगे का स्टेप सेम रहेगा, जो ये वाली स्ट्रक्चर है ये आपको इसके साथ रिएक्ट होंगी और एच बी आर बाहर निकल के ये हमारा पामाक्विन बन जाएगा। तो ये भी हमारा बिल्कुल सिंपल सा synthesis है पामाक्विन का, राइट। सिर्फ आपको स्टार्टिंग में जो स्ट्रक्चर है, क्या चीज़ हमको किस चीज़ से क्या बनेगा, ये आपको ज़रूर याद रखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे याद रखना है कि इन दो चीज़ों से क्लोरोक्विनिन बनेगा, ये तो वन स्टेप है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे याद रखना है कि फोर मिथोक्सी नाइट्रोबेंजामाइन से क्या बनेगा, पामाक्विन बनेगा। अगर आपको पहले वाला स्ट्रक्चर और लास्ट में क्या बनना है अगर वो आपको याद है तो बीच वाले आपको बड़े आसानी से याद हो जाएंगे। डायरेक्ट ये भी कर सकते हैं आप तीन स्टेप में भी, ठीक है। तो this is the structure of synthesis of pamaquine. तो ये आपके दो synthesis थे जो आपके सिलेबस में दिए हुए थे। अब आपको स्ट्रक्चर याद करनी है, ठीक है। Structure of antimalarial agent, पहला है क्लोरोक्विन। ये आप जब synthesis करोगे तो वहाँ पे आपको याद करनी है अच्छे से, ठीक है। जो जिस जिस भी ड्रग के synthesis आपको गिवन है ना, उसकी स्ट्रक्चर आपको कंपलसरी है, याद करनी ही करनी है, चाहे वो स्ट्रक्चर कितनी ही मुश्किल हो चाहे कितनी ही आसान हो, वो स्ट्रक्चर तो आपको याद करनी ही पड़ेगी, ये कंपलसरी है। हर क्लासिफिकेशन के अंदर जितने भी synthesis आपकी सिलेबस में गिवन है उसकी स्ट्रक्चर आपको याद करनी ही करनी है। बाकी आपको मैं एक तरीका बताता हूँ। देखिए क्ला जो ये antimalarial agent है इसकी जो क्लासिफिकेशन है इसके अंदर ज़्यादा बहुत ज़्यादा ड्रग्स हैं, ठीक है। करीब करीब पंद्रह से ऊपर की ऊपर ड्रग्स होंगी, ठीक है, करीब बारह या पंद्रह तो ड्रग्स होंगी। तो इतने स्ट्रक्चर तो एक क्लासिफिकेशन है अगर आप याद करोगे तो भूल जाओगे, क्योंकि पूरी Med chem के अंदर आपको बहुत सारे स्ट्रक्चर हो जाएंगे, इसलिए याद करना मुश्किल है। तो आपको क्या करना है, आपको जितने synthesis है उतने याद करने हैं, ठीक है, वो कंपलसरी है। और दूसरा, जैसे पामाक्वीन का synthesis है तो पामाक्वीन की जो स्ट्रक्चर है वो आपको याद होनी ही चाहिए। क्लोरोक्वीन का synthesis है उसकी स्ट्रक्चर भी आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। बिना synthesis, ये कहीं ऐसे नहीं कि synthesis करने ही बैठ जाओ और स्ट्रक्चर पूछी गई एग्जाम के अंदर, ये ऐसा नहीं है, आपको याद होनी चाहिए बिल्कुल। स्ट्रक्चर पूछे तो केवल स्ट्रक्चर आप ड्रॉ कर सको, ठीक है, तो ये कंपलसरी है। उसके बाद क्या है, हर एक क्लासिफिकेशन में आपको एटलीस्ट पाँच स्ट्रक्चर, चार या पाँच स्ट्रक्चर आपको याद करने ही करने हैं। ज़्यादा होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर ज़्यादा नहीं होते हैं तो एटलीस्ट चार या पाँच आपको करने हैं, ठीक है। फिर आपको कोई नहीं रोक सकता अच्छे नंबर लेके आने से Med chem में, ठीक है। तो ऐसा आपको करना है। जैसे क्लोरोक्विन, पहला स्ट्रक्चर आपको ये याद करना है, ये भी बहुत ईजी स्ट्रक्चर है, ठीक है, मिलते जुलते स्ट्रक्चर हैं, ओके। ए, मिलते जुलते कैसे हैं, देखिए ये हमने पढ़ा था पामाक्वीन के अंदर, ये, ये जो जितना स्ट्रक्चर है पामाक्वीन के अंदर पढ़ा था, ये मिथोक्सी ग्रुप है, ठीक है। ये प्रीमाक्वीन बन गया। प्रीमाक्वीन और पामाक्वीन में थोड़ा सा ही डिफरेंस देखने को मिलेगा आपको। देखिए जैसे ये हमारा पामाक्वीन है, ये एन एच टू है, ये कार्बन है, ये सी एच थ्री है, और फिर ये आगे का स्ट्रक्चर। इसमें देखिए ये एन एच है, ये सी एच थ्री है, तो इतना स्ट्रक्चर तो हमारा सेम ही है, फिर आगे का अलग है। यहाँ पे सी एच टू तीन बार है, लेकिन यहाँ पे जो सी एच टू है वो तीन बार है, ठीक है। वहाँ पे दो बार था, यहाँ पे तीन बार है, और ये आगे का स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिफरेंस है। देखिए यहाँ पे एन एच टू है, यहाँ पे थोड़ा सा अलग है, तो थोड़ा सा ही डिफरेंस है। तो तीन स्ट्रक्चर तो आपके ये याद हो गए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद इनमें से देख लो आपको कौन सा स्ट्रक्चर याद होता है। अगर ये याद नहीं होता तो छोड़ दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद ये है पायरीमिथामाइन का, ये स्ट्रक्चर भी थोड़ा सा सिंपल लग रहा है, ये भी आप याद कर सकते हो। अगर ये स्ट्रक्चर आपने याद कर लिया तो क्या है, आपको दो स्ट्रक्चर याद हो जाएंगे। इस जो ये आर पोजीशन है इसकी जगह अगर आपने सी एच थ्री लगाया तो आर टी मीथर, अगर सी टू एच फाइव लगाया तो आर टी ईथर हो जाएगा। तो ये स्ट्रक्चर भी थोड़ा ईजी लग रहा है, ये भी याद कर दो, ये छोड़ दो, ये मुश्किल है थोड़ा सा, ठीक है। ये भी मुश्किल लग रहा है तो ये भी छोड़ सकते हो। तो इनमें से जितने भी आपको याद हो ना, कहने का मतलब ये है जितने भी स्ट्रक्चर आपको याद होती हैं, जैसे देखिए ये भी बहुत सारे हैं, ये हमको दिया हुआ है यहाँ पे साइक्लोग्वानिल का, ठीक है। और यहाँ पे जैसे ही पीछे देखा था हमने प्रोग्वानिल का, तो इनमें भी प्रोग्वानिल और साइक्लोग्वानिल, अगर ये स्ट्रक्चर याद किया है तो दूसरा ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, क्योंकि थोड़े थोड़े सिमिलर हैं। तो एटलीस्ट चार या पांच स्ट्रक्चर आप इनमें से याद कीजिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी एग्जाम के अंदर, ठीक है। अगर आप सारे ही याद करना चाहते हैं तो सारे भी कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी ये स्ट्रक्चर मैंने बताए हैं इनको याद करने की कोई ट्रिक नहीं है कि कोई ट्रिक है, आपको ये याद करने होंगे। बार बार आप इनको रिवाइज करोगे तो ये ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। Synthesis मैंने आपको बता दिया और स्ट्रक्चर भी आपको मैंने दिखा दिए कौन कौन से याद करने। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर।